के हाईफाई स्टडी पॉइंट में आपका स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में आपके लिए आए हैं हिंदी व्याकरण का वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक समास का Part2, जिसमें कि हम आपको आगे के जो समास रह गए Part1 से बचे हुए वो सारे समास इसमें कंप्लीट कराएंगे। अगर आपने हमारा Part1 नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा है, उस पर क्लिक करके आप देख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, या ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हिंदी व्याकरण के सारे टॉपिक हमारे चैनल पर कवर करे जाएंगे, जो कि आप अब देख सकते हैं। ये सारे टॉपिक हमारे चैनल पर बताए जाएंगे, पूरा सिलेबस हमारे चैनल पर कराया जाएगा। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन जरूर दबाएं, क्योंकि आपको ये सारे टॉपिक कवर होने चाहिए, तभी आप हिंदी व्याकरण किसी भी कंपटीशन एग्जाम से पूरे में से पूरे नंबर ला सकते हैं। जिसमें से जिन पर राइट टिक लग रहा है वो टॉपिक हमने कवर कर दिए हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखे हैं, उन सारे वीडियो के आप देख लीजिएगा, जिस पे भी टिक लग रहा है ये सब कंप्लीट कर दिए हैं। जैसे कि आज हम समास कंप्लीट कर देंगे क्योंकि इसका ये Part2 है। तो चलिए दोस्तों, ये सारे वीडियो मैंने कवर कर दिए हैं जो कि कंप्लीट हो चुके हैं हमारे चैनल पर, प्लेलिस्ट में भी जाकर आप देख सकते हैं। ये सारे टॉपिक हम हिंदी व्याकरण के कंप्लीट करेंगे अपने चैनल पर बहुत ही आसान तरह से। अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियो देखी होगी तो आपको पता ही होगा हम हिंदी कितनी आसान तरह से और कितनी सरल तरह से समझाने के बाद आपको कराते हैं। ठीक है, यूट्यूब पर आपको एक आध ही जगह ऐसी वीडियो मिलेंगी, नहीं तो सबसे टॉप रैंकिंग पर हमारी वीडियो चलती है। आप हिंदी साहित्य की वीडियो देख सकते हैं, सबसे टॉप रैंकिंग पर हाईफाई स्टडी पॉइंट की वीडियो चल रही है हिंदी साहित्य की, जिसने अब तक 2 मिलियन लगभग व्यू प्राप्त कर लिए हैं। ठीक है, समास देखते हैं, परिभाषा जो कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताई थी, लेकिन इसमें भी एक बार आपको समझा रहा हूं। दो या दो से अधिक शब्दों को मिलाकर जो नया यौगिक शब्द बनता है उसे समास कहते हैं। ठीक है, यानी कि यहां पे जो वर्ड आएगा वो क्या आएगा, शब्दों को मिलाकर जो बनेगा वो क्या बनेगा, समास। अगर बोले अक्षरों को मिलाकर तब क्या बनती है, संधि। ठीक है, तो दो या दो से अधिक शब्दों को मिलाकर नया यौगिक जो शब्द बनेगा वो क्या बनेगा, समास बनेगा। जैसे राजपुत्र, तो यहाँ पे राज क्या हो गया एक शब्द, और पुत्र क्या हो गया एक शब्द, तो इन दोनों को मिलाकर क्या बन गया ये समास। सेनापति, तो सेना क्या हो गया एक शब्द, और पति क्या हो गया एक शब्द, तो सेनापति। ठीक है, महापुरुष, तो ये सब क्या है, समास। चलिए अब मैंने आपको बताया था समास के प्रकार, तो समास कितने प्रकार के होते हैं, छह प्रकार के होते हैं। कौन कौन से, tatpurush samas, अव्ययीभाव समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास और द्विगु समास और कर्मधारय समास, जिसमें से हमने ये वाले समास आपको कंप्लीट करा दिए हैं Part1 में, अव्ययीभाव समास, बहुव्रीहि समास और कर्मधारय समास। अगर आपने नहीं देखे हैं तो Part1 जरूर देखेगा, तभी आपको बहुत अच्छी तरह से ये समझ में आएगा। आज इस वीडियो में ये तीनों हम कवर करेंगे, tatpurush samas, द्वंद्व समास और द्विगु समास। ठीक है, और अगर मैं आपको, मैंने बताया था प्रीवियस वीडियो में भी कि इसके मुख्य रूप से अगर पूछा जाए तो चार ही होंगे। कौन कौन से, तत्पुरुष, अव्ययभाव, द्वंद्व और बहुव्रीहि। ये दोनों जो हैं यानी कि द्विगु और कर्मधारय, ये तत्पुरुष के ही एक भाग हैं। ठीक है, इन्हीं से ये निकाले गए। ठीक है, तो इसी वजह से आपको, लेकिन अब प्रकार अगर पूछेगा तो छह लगानी है, अगर मुख्य पूछे तो चार लगानी है, ठीक है। तो मुख्य करके आप क्वेश्चन पूछता नहीं है, वो प्रकार ही पूछता है डायरेक्ट, तो आपको छह बताने हैं कि इसके प्रकार कितने होते हैं, छह। अब मैं आपको तत्पुरुष समास कराने से पहले बता दूं, तभी तो मैंने आपको Part1 में इसका पार्ट नहीं कराया था, क्योंकि ज्यादातर जो अध्यापक हैं वो शुरू में इसका वीडियो करा देते हैं तत्पुरुष का, और जो कि काफी लंबा वीडियो हो जाता है, तो इसी वजह से स्टूडेंट उसे देख नहीं पाते हैं। तो इस वजह से मैंने इसे Part2 में लिया ताकि बहुत अच्छी तरह से आपको समझा दूं। उससे पहले आपको कारक और विभक्ति का पूरा ज्ञान होना चाहिए, तभी आप तत्पुरुष समास बहुत अच्छी तरह से सीख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं थोड़ा सा बेसिक ज्ञान इसका आपको दे देता हूं, बाकी कारक की जब मैं वीडियो बनाऊंगा तो उसमें आपको बहुत अच्छी तरह से डीपली समझाऊंगा, ठीक है। तो कारक अगर प्रकार पूछा जाए तो आठ प्रकार के होते हैं, जिसके चिन्ह हमें पता होने चाहिए। कौन कौन से? कर्ता कारक जिसका चिन्ह होता है ने, कर्म कारक जिसका चिन्ह होता है को, करण कारक जिसका चिन्ह होता है से या के द्वारा, ठीक है, संप्रदान कारक जिसका चिन्ह होता है के लिए, ठीक है, अपदान कारक जिसका चिन्ह होता है से, लेकिन दूर होने के लिए, किसी चीज से दूर होने के लिए से का प्रयोग करते हैं, ठीक है। संबंध कारक का की के, इसके चिन्ह क्या होते हैं? का की के, ठीक है। और अधिकरण कारक में और पर, ठीक है, में और पर। और संबोधन कारक में हे अरे। तो आपको ये सारे याद होने चाहिए, कर्ता ने, कर्म को, करण से, संप्रदान के लिए, अपदान से, संबंध का की के, अधिकरण में पर, संबोधन हे अरे, ऐसे करके रट लेने चाहिए आपको। सभी अभ्यर्थी इसी तरह से रटते हैं, मेरे बहुत पहले से ये सारी चीजें बहुत बचपन से ही रटी हुई हैं, आज तक नहीं भूला हूं मैं, इसी तरह से बच्चों को रटाता हूं, क्योंकि बस आपको पता होना चाहिए कर्ता जब भी आएगा तो क्या आएगा, ने, यानी कि जैसे राम ने, आपने देखा होगा वाक्य बनता है राम ने श्याम को, तो श्याम क्या हो गया वहां पे, कर्म को, तो जो भी चिन्ह जो आता है तो वही क्या होता है, कर्ता कर्म, ठीक है। राम ने श्याम को, ठीक है, बॉल से खिलाया, तो बॉल से, तो बॉल से में क्या हो गया, बॉल में कौन सा कारक हो जाएगा, करण, ठीक है, तो से, ठीक है। तो जब भी ये कारक होंगे तो उनके चिन्ह आपको लगे हुए मिलेंगे, ठीक है। चिन्ह से ही हमें पहचानना है कि कौन सा कारक उपयोग हुआ है, ठीक है, जैसे से या के द्वारा, ठीक है, जैसे मैं चाकू के द्वारा, जैसे मैं आपको लैपटॉप के द्वारा पढ़ा रहा हूं, ठीक है, तो के द्वारा यहां पे लैपटॉप में कौन सा हो जाएगा, करण कारक, ठीक है। संप्रदान के लिए, मैंने राम के लिए बिस्कुट लिए, ठीक है, तो ये सब क्या हो गया, संप्रदान कारक, ठीक है। अपदान से यानी कि दूर होने के लिए, जैसे कि पेड़ से पत्ता गिरा तो पेड़ से पत्ता क्या हो रहा है, दूर हो रहा था, वहां पे अपदान कारक होगा। संबंध काकी के, जैसे राजा का पुत्र, राजपुत्र, राजा का पुत्र, तो वहां पे क्या दिखाया जा रहा है, संबंध, यानी राजा का क्या है, वो पुत्र है। अधिकरण में पर, ठीक है, तो ये सारे आपको याद होने चाहिए। अब मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बताता हूं कि कारक तो आठ प्रकार के होते हैं, लेकिन तत्पुरुष जो समास बनता है वो सिर्फ छह कारकों से बनता है। कितने कारकों से? छह कारकों से। इसमें दो कारक का उपयोग नहीं होता है, कर्ता और संबोधन, यानी कि कर्ता का मतलब पहले वाला और संबोधन का मतलब सबसे आखिरी वाला। ये कारक का उपयोग इसमें नहीं होता है तत्पुरुष समास में। यानी तत्पुरुष समास जो बनेंगे इन छह के बनेंगे, कर्म के, करण के, संप्रदान, अपदान, संबंध और अधिकरण के, ठीक है। चलिए इसके बारे में बताता हूं। तत्पुरुष समास के छह भेद कौन कौन से होते हैं।
समास और विग्रह के चिन्ह, यानी विग्रह करने पर ये चिन्ह इनके प्रयोग होंगे, ठीक है। तो अब आपको इस तरह से बोलना है, सिर्फ बच्चे बोल देते हैं तत्पुरुष समास है, लेकिन तत्पुरुष का भी कौन सा रूप है ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि कर्म तत्पुरुष, तो कर्म तत्पुरुष कब होगा, जब विग्रह करने पर को चिन्ह मिलेगा आपको, तो क्या होगा, कर्म तत्पुरुष समास होगा, ठीक है। करण तत्पुरुष कब होगा, जब से या के द्वारा, देखो करण में से या के द्वारा था तो वही है, बस इसके आगे क्या लगाना है आपको, तत्पुरुष लगाना है, ठीक है। तो वहां पे कौन सा समास होगा, करण तत्पुरुष होगा, जब से या के द्वारा वहां पे विराम चिन्ह यानी कि विग्रह करने पर लगेगा, ठीक है। संप्रदान तत्पुरुष यानी कि के लिए, वहां पे विग्रह करने में क्या चिन्ह होगा, के लिए। अपदान तत्पुरुष से, वो भी दूर होने के लिए, ठीक है। उसके बाद संबंध तत्पुरुष जिसमें का की को, का की को नहीं, का की के, ठीक है, यहाँ पे के होगा, का की के, को नहीं, को किसमें होता है, कर्म में, ठीक है। तो का की के किसमें होगा, संबंध तत्पुरुष में। उसके बाद अधिकरण तत्पुरुष में क्या होगा, में पर, क्योंकि इसमें दो नहीं होते हैं, कौन कौन से, एक कर्ता और एक संबोधन, ठीक है। कर्ता का ने और संबोधन का हे अरे, वो वाले नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद होना चाहिए, इनके विग्रह करने वाले चिन्ह भी आपको याद होने चाहिए, ठीक है। तो एक बार आप इनका स्क्रीनशॉट ले लें और इन्हें याद कर लें बहुत अच्छी तरह से, तभी आपको बहुत अच्छी तरह से तत्पुरुष समास समझ में आएंगे, ठीक है। तो चलिए अब आगे स्टार्ट करते हैं तत्पुरुष समास। नीचे वही नोट्स है जो कि मैंने आपको पहले बता दिया है, ठीक है। यानी कर्ता और संबोधन का प्रयोग नहीं होता है तत्पुरुष समास में, सिर्फ छह कारकों का प्रयोग होता है, ठीक है। अब तत्पुरुष समास जिसकी परिभाषा देखते हैं, जिस समास का उत्तर पद, अब देखो उत्तर पद आया, उत्तर पद का मतलब ये उत्तर पद और पूर्व पद मैंने Part1 बहुत अच्छी तरह से आपको समझाया था। उत्तर पद का मतलब दूसरा, ठीक है, तो यहाँ पे बोला है मैंने दूसरा पद, और पूर्व पद का मतलब क्या होता है, पहले वाला, ठीक है। उत्तर पद प्रधान होता है, यानी कि इसमें कौन सा होगा, उत्तर पद प्रधान, यानी उत्तर यानी कि दूसरे पद में ही क्या होगा, सारा अर्थ छुपा हुआ होगा, सारा अर्थ निर्भर होगा। तथा विभक्ति चिन्हों का लोप होता है, यानी कि विभक्ति चिन्ह क्या हो जाते हैं, छुप जाते हैं समास में, ठीक है। लेकिन जब विग्रह करेंगे तो वो आ जाएंगे सामने, ठीक है। तो विग्रह करने पर विभक्ति चिन्हों का प्रयोग होगा, लेकिन समास जब होगा तब क्या होगा, वहां पे लोप होगा, लोप का मतलब छुप जाएंगे, ठीक है। उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। जैसे अब मैं आपको उदाहरण से समझाता हूं बहुत अच्छी तरह से, ठीक है। तो समास लिया मैंने, यहां पे तीनों चीजें आपको बता के चलूंगा। जैसे यश प्राप्त, यश प्राप्त, ठीक है, ये समास है, इसका विग्रह। अब यहां पे देखो चिन्ह का क्या हो गया, लोप हो गया, क्योंकि ये क्या समास, यश प्राप्त, ठीक है। तो लेकिन यश को प्राप्त करने वाला, ठीक है। तो अब देखो प्राप्त, प्राप्त में क्या छुपा हुआ है, प्रधान है, ठीक है, क्योंकि प्राप्त, यश प्राप्त करा, उसने क्या प्राप्त करा, यश प्राप्त करा, तो प्राप्त खाली बोल दूं यश, तो यश से कोई समझ नहीं आया, लेकिन प्राप्त करा, तो प्राप्त का मतलब उसने प्राप्त कर लिया, तो दूसरे पद में क्या है, प्रधान है, ठीक है। तो यश को प्राप्त करना, ठीक है, यश को प्राप्त करने वाला, ऐसे करके हम पूरा इसका विग्रह कर सकते हैं, यश को प्राप्त, ठीक है। तो इसमें चिन्ह क्या आया, को। अब को किसके लिए आता है, कर्म। तो यहां पे अगर समास का नाम पूछा जाए क्या लगाओगे, कर्म तत्पुरुष समास। कौन सा हो जाएगा, कर्म तत्पुरुष समास, ठीक है। सिर्फ तत्पुरुष भी बोल सकते हैं अगर ऑप्शन में तत्पुरुष हो तब। अगर तत्पुरुष करके नहीं दियो, सबके नाम करके दिए हो, तो आपको निकालना आना चाहिए कि कौन सा कब है, ठीक है। तो आपको विग्रह आएंगे तभी समझ में आएगा। जैसे ग्रंथकार, तो ग्रंथ को करने वाला, ठीक है, ग्रंथ को करने वाला, कार मतलब करने वाला, ठीक है, तो ग्रंथ को करने वाला, तो यहां भी क्या आया, को, तो को के लिए कर्म तत्पुरुष, ठीक है। स्वर्ग प्राप्त, तो स्वर्ग को प्राप्त करने वाला, ठीक है, तो स्वर्ग प्राप्त, तो को के लिए क्या आएगा, कर्म तत्पुरुष। अब देखो रेखांकित, तो रेखा से अंकित, रेखांकित मतलब रेखा से अंकित, तो यहां पे क्या आया, से, तो से में कौन सा होगा, करण। से के लिए मैंने बताया था से और के द्वारा, क्या उसमें होता है, करण तत्पुरुष में, ठीक है। तो करण तत्पुरुष कौन सा समास हो जाएगा, करण तत्पुरुष। तुलसी कृत, तुलसी के द्वारा कृत, कृत मतलब लिखना, तुलसी के द्वारा लिखी हुई रचना होती है तुलसी कृत, ठीक है। तो के द्वारा, तो के द्वारा भी आया तो कौन सा होगा, करण तत्पुरुष, ठीक है। हस्तलिखित यानी हाथ से लिखा हुआ, हस्तलिखित मतलब हाथ से लिखा हुआ, हस्त मतलब हाथ, ठीक है, लिखित मतलब लिखा हुआ, तो हाथ से लिखा हुआ, तो से यहां पे क्या आया, विभक्ति आया, विभक्ति का चिन्ह। तो विभक्ति का चिन्ह समास जब विग्रह करेंगे तो दिखाया जाएगा, और समासिक पद में क्या हो जाता है, इसका लोप हो जाता है, ठीक है। तो इसी वजह से इसका लोप हुआ है इन सब में, ठीक है। तो ये सब क्या है, समास, ठीक है, समासिक पद। और इसमें से की वजह से क्या आएगा, करण तत्पुरुष। आगे देखते हैं, तो ये दो प्रकार आपको समझ में आ गए होंगे, कर्म और करण, ठीक है। चिन्ह बस याद होंगे आपको अगर कारक के, तो बहुत आसान तरह से इसके सारे समास याद हो जाएंगे। उसके बाद ये देखते हैं नेक्स्ट, गुरु दक्षिणा, ठीक है। तो गुरु दक्षिणा का क्या होगा, गुरु के लिए दक्षिणा, ठीक है। जैसे कि हम आपसे मांगते हैं सब्सक्राइब करो, लाइक करो, तो वो क्या है, हमारी दक्षिणा ही दे रहे हो आप, ठीक है। तो गुरु के लिए दक्षिणा क्या होगी, गुरु दक्षिणा, ठीक है। तो अगर आपको हमें दक्षिणा देनी है तो बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और लाइक करें, वही हमारी दक्षिणा है। उसके अलावा आप हमें फीस तो देके जाएंगे नहीं, क्योंकि ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो बस वही क्या हो जाएगी हमारी दक्षिणा, उसी से हमारी जो वीडियो आगे की ओर जाएगी और हमें थोड़ा बहुत उससे बेनिफिशियल होगा। तो गुरु के लिए दक्षिणा, तो के लिए के कौन सा होगा, संप्रदान कारक। तो यहां पे कौन सा हो जाएगा, संप्रदान कारक। विद्यालय, विद्या के लिए आलय, आलय मतलब घर, तो विद्या मतलब पढ़ाई, पढ़ाई के लिए घर, विद्यालय, ठीक है। तो आपके लिए ये यूट्यूब का चैनल हमारे लिए क्या है, आपके लिए विद्यालय, ठीक है। तो इसमें भी क्या है, संप्रदान तत्पुरुष समास, ठीक है। रसोई घर, तो रसोई के लिए घर, ठीक है। तो देखो इसमें रसोई घर में हम डायरेक्ट बोलते हैं रसोई घर, लेकिन इसके अंदर चिन्ह लोप है। अगर इसका विग्रह करेंगे तो पूरा इसका कहने का मतलब क्या था, रसोई के लिए घर, लेकिन इसे छोटा करके क्या कर दिया, संक्षेप रूप रसोई घर, ठीक है। इसे हम क्या बोल देते हैं, रसोई घर, ठीक है। तो इसमें क्या के लिए जो चिन्ह का क्या हुआ है, लोप हुआ है, ठीक है। और कौन सा समास होगा, संप्रदान तत्पुरुष समास, क्योंकि के लिए किसमें आता है, संप्रदान में, ठीक है। और तत्पुरुष तो ये है ही सब। मालगाड़ी, तो माल के लिए गाड़ी, ठीक है, यानी माल के लिए क्या चाहिए, गाड़ी, ठीक है, मालगाड़ी। तो इसमें भी क्या, संप्रदान तत्पुरुष। अब देखो रोग मुक्त, रोग से मुक्त। अब देखो से एक पीछे भी आया था, करण में भी और इसमें भी, लेकिन यहां पे रोग से क्या हो रहा है, दूर हो रहा है। तो मैंने बताया दूरी के लिए कौन सा होता है, अपदान, अपदान कारक होता है, तो अपदान तत्पुरुष। तो रोग से क्या हो गया, मुक्त हो गया, यानी रोग उससे क्या हो गया, दूर हो गया, ठीक है। भयभीत, तो भय से भीत, यानी भय से दूर हो गया, यानी भय से डर गया, भयभीत हो गया, ठीक है। तो भयभीत से भी से यहाँ पे क्या है, दूरी के लिए आया, तो अपदान कारक। कामचोर तो होते हैं बहुत से, आप में से कौन है कमेंट जरूर करना, ठीक है। कामचोर, काम से जी चुराने वाला, तो से के लिए क्या आ गया, यानी कि काम से दूर जाने वाला, ठीक है, दूर जा रहा है ना। कामचोर कौन होते हैं, जो काम से दूर चले जाएं, ठीक है। जैसे कौन से होते हैं, पढ़ाई चोर, तो पढ़ाई से क्या आ रहा है, पढ़ाई से जी चुरा रहा है, अरे नहीं पढ़ रहे आज, नहीं पढ़ रहे कल पढ़ लेंगे, ठीक है, तो वो क्या हो गया, पढ़ाई चोर। तो कामचोर यानी काम के जी चुराने वाला, तो इसमें भी कौन सा होगा, अपदान तत्पुरुष समास, ठीक है। राष्ट्रपिता, तो राष्ट्र का पिता, ठीक है, तो देखो यहाँ पे क्या होगा, संबंध का आ गया, यानी राष्ट्र का, राष्ट्र से संबंध किसका है, पिता का, राष्ट्रपिता। जैसे महात्मा गांधी क्या थे, राष्ट्रपिता थे, ठीक है, तो राष्ट्र का पिता, तो का से क्या हो गया, संबंध तत्पुरुष। राजकुमार, तो राजा का कुमार, ठीक है, तो हमने क्या बोल दिया, राजा का बेटे को क्या बोलते हैं, राजकुमार, तो उसी को शॉर्ट में कर दिया राजकुमार, ठीक है। तो यहाँ पे का का क्या हुआ, लोप, ठीक है, तो राजा का कुमार यानी संबंध तत्पुरुष समास, क्योंकि का की के किसमें आता है, संबंध में, ठीक है। से किसमें आता है, अपदान में, लेकिन दूरी के लिए, के लिए संप्रदान। तो आपको पूरा याद नहीं है, कर्ता ने कर्म को करण से या के द्वारा, संप्रदान के लिए अपदान से, ठीक है, संबंध का की के अधिकरण में पर और संबोधन हे अरे, ये पूरे आपको कारक याद होने चाहिए, ठीक है। सेनापति, तो सेना का पति, तो का पति यानी कि संबंध तत्पुरुष समास, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, तो कितने हो गए, ये पांच मैंने कंप्लीट कर दिए। छठा देखते हैं, पुरुषोत्तम, तो पुरुषों में उत्तम, पुरुषोत्तम मतलब पुरुषों में उत्तम। अब देखो पुरुषोत्तम में दो समास होंगे, यहां पे तो तत्पुरुष है, लेकिन अगर मैं इसको किसमें यूज कर लूं, पुरुषों में उत्तम, यानी पुरुषों की क्या बताई जा रही है यहाँ पे, वो दिखाई जा रही है यानी विशेषता, तो यहाँ पे कर्मधारय समास भी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि पुरुषोत्तम किसे बोला जाता था, राम को, सॉरी बहुव्रीहि समास, क्योंकि राम को क्या बोलता है, पुरुषोत्तम, तो यहाँ पुरुषोत्तम यानी, तो वहां पे अगर विग्रह करेंगे तो कैसे कहेंगे, पुरुष, ठीक है, पुरुष हैं जो उत्तम, ठीक है, पुरुष हैं जो उत्तम, तो क्या हो जाएगा, बहुव्रीहि समास, ठीक है, या है जिसके उत्तम बहुव्रीहि समास, ठीक है। आगे देखते हैं घुड़सवार, घुड़ पर सवार, ठीक है, तो यहां पे अगर मैं समास कौन सा बता रहा हूं आपको, अधिकरण समास, क्योंकि मैं और पर किसमें आता है, अधिकरण में, तो अधिकरण तत्पुरुष समास, ठीक है। घुड़ सवार, तो घुड़ पर सवार, ठीक है, तो घुड़ पर सवार यानी कि पर या मैं किसमें आता है, मैंने बताया अधिकरण में। लोकप्रिय, लोक में प्रिय, तो मैं और पर, बस आपको ये विभक्ति चिन्ह याद होंगे तो आसान तरह से आप इनको विग्रह करना आना चाहिए और विभक्ति चिन्ह याद आना चाहिए, आसान तरह से आप याद कर सकते हो तत्पुरुष समास के सारे भेद, ठीक है। आप बीती, तो आप पर बीती, तो अधिकरण तत्पुरुष समास। अब इन क्वेश्चनों का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है फ्रेंड्स, ये सारे तत्पुरुष के ही रूप हैं। अब कौन से तत्पुरुष के ये आपको आंसर देना है, इनका विग्रह भी देना है और इनका नाम भी देना है। ये पांच समास हैं, राज दरबार, दानवीर, धर्मशाला, विद्याहीन और भारतवासी। इन पांचों के आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे, देखते हैं कितने बच्चे इसका आंसर सही दे पाते हैं, ठीक है।
चलिए अब आगे आपको दो समास जो रहेगा द्विगु और द्वंद्व, इनको मैं समझाता हूं बहुत अच्छी तरह से, ठीक है। तो चार समास मैंने आपको कंप्लीट करा दिए। तो द्विगु समास, बस एक आपको छोटी सी बात याद रखनी है, इसमें आसान तरह से पहचान लोगे, बहुत ही सरल समास है द्विगु और द्वंद्व, दोनों के दोनों सरल हैं, ठीक है। जिस समास का पूर्व पद यानी कि पूर्व मतलब पहले का पद, ठीक है, संख्यावाचक यानी कि गिनती होता है वही, तथा सभी पदों का समूह का बोध कराता है, ठीक है। पहला पद क्या होगा, संख्यावाचक होगा, यानी संख्या दिखा रहा होगा पहला पद, वही क्या होगा, द्विगु समास। जैसे खुद नाम में देख सकते हो द्विगु, द्विगु मतलब दो, द्वि मतलब दो, ठीक है, द्विगु, तो उसे द्विगु समास कहते हैं। जैसे चौराहा, तो चौराहा में क्या बोलेंगे, चौराहा यानी चार राहों का समूह, तो चौर में चार, इसमें क्या छुपा हुआ है, चार, तो ये क्या है, संख्यावाचक, ठीक है। और समूह दिखा रहा है यानी सभी पदों का क्या दिखाएगा, समूह का बोध कराता है, ठीक है। चलिए उदाहरण से बहुत अच्छी तरह से समझते हैं। पहचान आपको याद होनी चाहिए, क्या होगा, गिनती होगी, यानी गिनतियों का प्रयोग होगा इसके पहले पद में, और विग्रह करने पर क्या आएगा, का समूह। विग्रह करने पर क्या लिखेंगे, का समूह या का समाहार, ये दोनों पद यूज होंगे, का समूह या का समाहार, ठीक है। चलिए मैं आपको बताता हूं कब कौन सा यूज होगा। जैसे कि पहला ही वर्ड है दिगु, तो दिगु का विग्रह क्या होगा, दो गायों का समूह। दिगु का मतलब दो गायों का समूह, ठीक है। अगर दिगु समास में क्या है इसका विग्रह करो तो दो गायों का समूह, तो यहाँ पे संख्या कितनी आई, दो, तो इसी वजह से कौन सा समास हो गया, दिगु समास हो गया, ठीक है। और देखो काया समूह, ठीक है। चौराहा, चार रास्तों का समाहार, चार रास्तों का क्या हो गया, समाहार, ठीक है। तो चौराहा, ठीक है। तो कहां कहीं भी कोई सी बात लिख सकते हैं, या तो समाहार लिख दो या समूह लिख दो, बात एक ही है, ठीक है। यानी कि एक जगह को चौराहा मतलब जहां पे चार रास्ते जा रहे हैं उसे क्या बोल देते हैं, चौराहा। अठन्नी, अब देखो पहले चलती थी अठन्नी, तो आठ आनों का समाहार, यानी आठ आने मिलकर क्या बनती थी, अठन्नी बनती थी, ठीक है। तो आठ आने का समाहार। त्रिलोक, पहले चलते थे आने चलते थे, आपको देखना पूर्वजों से पूछकर आपने किताबों में पढ़े होंगे हिस्ट्री में, आने जो चलते थे उसी को आठ आनों के समूह को क्या बोला, अठन्नी, ठीक है। त्रिलोक तो तीन लोकों का समूह, तो देखो तिर में मतलब तीन, अठ मतलब आठ, चौर मतलब चार, आठ, द्वि मतलब दो, तो यहाँ पे क्या मिलेंगे आपको, संख्या मिलेंगी। तो जहां भी संख्या मिल जाए तो वहां पे द्विगु समास। कौन सा समास, द्विगु समास। चौमासा चल रहा है चौमासा, तो चार मासों का समूह, ठीक है, यानी कि चार जो महीनों का जो समूह होता है उसका बोलते हैं चौमासा, ठीक है। यानी वर्ष में चार महीने ऐसे आते हैं जहां पे क्या पड़ती है, बारिश ज्यादा पड़ती है, तो चौमासा, ठीक है। दोपहर, तो देखो दो पहरों का समूह, दो पहरों का समूह, दोपहर के अब हम इसे कभी कभी डायरेक्ट पढ़ लेते हैं दोपहर हो गया, ठीक है, लेकिन उसे दोपहर क्यों बोलते हैं, यानी कि सुबह का और शाम के बीच का मिड टाइम को क्या बोलेंगे, दोपहर, ठीक है, ठीक है, यानी सुबह का टाइम खत्म हो रहा है और शाम का टाइम शुरू हो रहा है, तो उसी को बोल दिया है दोपहर। तो दो पहरों का समूह, यानी दोपहर वहां पे मिलते हैं, ठीक है, पहर मतलब समय, ठीक है। समासिक पद और देखते हैं, चबन्नी, तो चार क्या हो जाएगा, चबन्नी मतलब चार आनों का समाहार, चबन्नी, ठीक है।
सप्तऋषि, सप्त मतलब सात, तो सात ऋषियों का समूह सप्तऋषि। नवरत्न, नौ रत्नों का समूह। तो देखो सब में संख्या दिख रही है, जहां भी संख्या दिख जाए वहां पे क्या होगा, द्विगु समास, ठीक है। लेकिन कुछ इसमें डाउटफुल भी आएंगे, जैसे त्रिनेत्र पीछे आया था, त्रिनेत्र में मैंने किसमें बहुव्रीहि में यूज किया था, लेकिन और त्रिनेत्र द्विगु में भी चल जाए क्योंकि तीन नेत्रों का समूह त्रिनेत्र, लेकिन तीन नेत्र हैं जिसके, तो क्या होगा, बहुव्रीहि। तो इसके विग्रह करने में जब अंतर आएगा तभी आप नाम अलग अलग करेंगे, ठीक है। जैसे कि आगे मैं आपको समझाऊंगा सारे डाउट, ठीक है। नवरत्न, ठीक है, तो नौ रत्नों का समूह। नवरात्र, नौ रातों का समाहार, ठीक है। नवरात्र क्या हो गया, नौ रातों का समाहार, ठीक है। त्राया, तीन रास्तों का समाहार। तिरंगा, अब देखो तिरंगा होता है, तिरंगा कैसे बोलते हैं, तीन रंगों का समूह, जिसमें तीन रंग होंगे उसे क्या बोल देंगे, तिरंगा, ठीक है। जैसे कि हमारा इंडिया का क्या है, ध्वज तिरंगा, ठीक है। तो I hope कि आपको ये द्विगु समास समझ में आ गया, जहां पहला पद क्या हो, संख्यावाचक हो और सभी पदों का समूह का बोध कराता हो, वहीं पे क्या होगा, द्विगु समास होता है, ठीक है। तो जहां भी संख्या दिख जाए वहां पे क्या होगा, आपको द्विगु समास लगाना है। और बस आपको विग्रह करने में क्या करना है, इनका समूह या इनका समाहार, ठीक है, का समाहार या का समूह, जो भी नाम दिया हो, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट हो गया द्वंद्व समास। देखते हैं द्वंद्व समास। तो जिस समास का पूर्व पद, पूर्व मतलब पहले वाला, पहला पद, ठीक है, उत्तर पद और उत्तर पद यानी कि दूसरा पद, दोनों ही प्रधान होते हैं। यहाँ पे दोनों ही प्रधान है, यानी दोनों के अपनी अपनी पावर है, बराबर के हैं, ठीक है। तथा दोनों एक दूसरे के विलोम का भी बोध कराते हैं, यानी कि एक दूसरे के विलोम होने का भी बोध कराते हैं ये दोनों, ठीक है। उसे द्वंद्व समास कहते हैं, उसे क्या कहेंगे, द्वंद्व समास, ठीक है। तो दोनों पद क्या होंगे, प्रधान। तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन से में कौन सा पद प्रधान, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैं आपको बताई हैं। जैसे बहुव्रीहि में कोई भी पद प्रधान नहीं, द्वंद्व में दोनों प्रधान, तत्पुरुष में दूसरा प्रधान, ठीक है, और अव्ययभाव में प्रथम प्रधान, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको याद होनी चाहिए जो कि परिभाषा में छुपी हुई होती हैं, ठीक है। जैसे सुख दुख, ठीक है, तो सुख दुख ये क्या है, इसका विलोम भी है, और दोनों सुख भी अपने आप में प्रधान है और दुख भी दोनों बराबर के टक्कर के हैं। तो जहां पे टक्कर वाली बात होगी, बराबर वाली बात होगी, वहां पे दोनों क्या होंगे, प्रधान, ठीक है। दोनों पद क्या है इसमें, प्रधान, ठीक है। लेकिन ऐसा कौन सा समास है जिसमें कोई पद प्रधान नहीं, तो वो कौन सा हो जाएगा, वो हो जाएगा बहुव्रीहि, क्योंकि उसमें एक अन्य पद प्रधान दिखाता है, ठीक है। और कर्मधारय में तो आपको पता ही है क्या होता है, विशेषण विशेषता वाली बात होती है, उसमें तो कोई प्रधान वाली बात है ही नहीं, ठीक है। लेकिन अगर प्रधान को पूछा जाए तो उसका भी दूसरा पद प्रधान होता है, क्योंकि वो तत्पुरुष से ही निकला है। किससे निकला है, तत्पुरुष से। अब देखो द्विगु में भी आप नहीं बता सकते, द्विगु में भी आपने बताया था, क्या पहचान बताई थी मैंने, संख्यावाचक। लेकिन उसमें भी अगर पूछा जाए वो दूसरा ही हो जाएगा, क्योंकि वो किस, किसके रूप में है, तत्पुरुष के, द्विगु और कर्मधारय, ठीक है।
पहचान, विलोम शब्द इसमें लगेंगे, ये आपको याद रखना है, विलोम शब्द, ठीक है। और योजक चिन्ह का प्रयोग होता है, जो आपको बीच में ये चिन्ह दिख रहा है ना, इस चिन्ह का प्रयोग होता है योजक। इसके विग्रह करने पर इस योजक चिन्ह को हटाकर क्या लगाते हैं, और या तो या, इन दोनों में से एक लगाएंगे, या तो और या या, ठीक है। तो विग्रह आपको याद होना चाहिए किसमें कौन सा विग्रह लग रहा है, ठीक है। तो चलिए, जैसे कि मैं आपको बताता हूं समासिक पद क्या होंगे, छोटा बड़ा, छोटा बड़ा, तो यहां पे क्या हो जाएगा, छोटा या बड़ा, विग्रह में मैंने क्या लगाया, या, छोटा या बड़ा, ठीक है। दूध दही, दूध और दही, ठीक है, दूध और दही। लाभ हानि, लाभ या हानि। तो देखो अब आपको कुछ बच्चों को कंफ्यूजन होगा, सर कब या कब और लगाना है, तो और जब लगाना है जब तो बराबर की चीजें होंगी, बराबर जैसे दूध दही एक ही बात है, लेकिन छोटा बड़ा एक बात नहीं है, छोटा छोटा बड़ा बड़ा। तो यहां पे जब अलग अलग वाली बात आएगी तो वहां पे या लगाना है, जब बराबर वाली बात होगी तो वहां पे और लगाना है। जैसे माता पिता, तो माता और पिता बराबर वाली बात है तो क्या लगा दिया, और। लाभ हानि, लाभ में फायदा दिखाया जाता है, हानि में घाटा दिखाया जाता है, यहाँ पे क्या लगा दिया, या, या तो लाभ या हानि, ठीक है, लाभ या हानि, बस कोई भी लगा दोगे चल जाएगा, और या, लेकिन आपको पता होना चाहिए या भी लग जाता है और और भी लग जाता है। जैसे भाई बहन बराबर हैं तो भाई और बहन, नर नारी, नर और नारी। तो बस आपको योजक चिन्ह हटाकर क्या लगाना है समास विग्रह में, और लगाना है। कौन से समास में, द्वंद्व समास में, ठीक है। तो और बस आपको लगाना है, तो आसान तरह से देख लोगे। वैसे भी ये विलोम वाली वर्ड है, ठीक है, माता का विलोम पिता, भाई का विलोम बहन, ठीक है, लाभ का विलोम हानि, ठीक है। देश विदेश, तो देश और विदेश, ठीक है, क्योंकि बराबर है, ठीक है। दाल रोटी, दाल और रोटी, ठीक है। देवासुर, देखो यहां पे देखिएगा, यहां पे योजक चिन्ह लगाया, लेकिन ये भी क्या है, द्वंद्व समास है। क्यों, देखो यहां पे क्या आया, देव यानी कि देवता, और असुर यानी कि राक्षस, तो देवता या असुर, ठीक है। तो यहां पे या क्यों लगाया, क्योंकि असुर अलग चीज है और देवता थोड़े अलग है, ठीक है। देवता पावरफुल होते हैं, असुर थोड़े कम पावरफुल होते हैं। तो यहाँ पे जब बराबर वाली बात होगी तो और लगाओगे, और जब कम पावरफुल अधिक पावरफुल वाली बात होगी तो या लगाओगे, ठीक है। जैसे गंगा यमुना, तो गंगा यमुना नदी है, बराबरी मानी जाती है, ठीक है। तो गंगा और यमुना, राजा रानी, राजा और रानी, आलू गोभी, क्या सब्जी है दोनों, ठीक है, तो आलू और गोभी, ठीक है, बोलते हैं ना, तो इन्हें हम पेयर में ही बोलते हैं, बोलते भी इन्हें ज्यादातर ऐसे ही है, छोटा बड़ा, ठीक है, लाभ हानि, माता पिता। तो जो पेयर में जो बोलते हैं, पेयर में जब इन दोनों को पेयर में लिखा जाता है, जैसे देश विदेश लिख रहे हैं तो बीच में योजक चिन्ह लगाते हो, ठीक है। जैसे एक दूसरे को लिखते हो तो एक दूसरे, ठीक है, तो ये योजक चिन्ह लगाते हो तो वो और का सेंस वहां पे दिखाता है विग्रह में, ठीक है। तो I hope कि आपको ये द्वंद्व समास भी समझ में आ गया होगा, जिसके विग्रह करने पर और या या का प्रयोग किया जाता है, जिसका पूर्व और उत्तर पर दोनों ही प्रधान होते हैं, क्योंकि देश भी अपने आप में पावरफुल है और विदेश भी अपने आप में पावरफुल है, ठीक है। चलिए अब कुछ महत्वपूर्ण बिंदु जो कि आपको ये डाउट जो होते हैं समास के कुछ महत्वपूर्ण डाउट, ठीक है, जो कि डाउट पैदा करते हैं। जैसे कि एक समास लिया है मैंने त्रिनेत्र, त्रिनेत्र में कौन सा समास है, तो इसको कैसे पहचानोगे? तो विग्रह करने पर हम दोनों को पहचानेंगे, दोनों समास इसके सही आंसर होंगे। अगर सिर्फ ये दे दिया त्रिनेत्र में कौन सा समास है, चार ऑप्शन दे दिया आपको, तत्पुरुष समास, अव्ययीभाव समास, बहुव्रीहि समास, कर्मधारय समास, तो आपको आंसर क्या लगाओगे? बहुव्रीहि। लेकिन कुछ ऑप्शन ऐसे दे दिए बहुव्रीहि और द्विगु दोनों दे दिए, क्योंकि द्विगु से हमको तीन से क्या दिख गया? द्विगु, और त्रिनेत्र यानी तीन नेत्र किसके थे? शिव के, तो इस वजह से फिर वहां पे दोनों आंसर होगा। लेकिन अगर ऐसी कंडीशन आ जाए दोनों वाला ऑप्शन ना हो, दोनों वाला ऑप्शन ना हो और दोनों ही ऑप्शन रखे हुए हों, तब आपको वहां पे आंसर जो देना है वो बहुव्रीहि देना है। ये नीचे आप नोट पढ़ सकते हो। चलिए मैं आपको समझाता हूं पहले। तो आप जो इनके पहले विग्रह करें, क्या पूछ रहा है वो, ठीक है। जैसे उसने दे दिया तीन नेत्र हैं जिसके, इसमें कौन सा समास है, ऐसे विग्रह करके ही देगा, इन्हें देगा तो अगर डाउट करेगा तो विग्रह करके करेगा, ठीक है। विग्रह करके आपको क्वेश्चन देगा और इनमें से पूछ लेगा। तो हैं जिसके इसमें आया, क्या आया? हैं जिसके, तो हैं जिसके जब आएगा तो कौन सा होगा? बहुव्रीहि समास, अर्थात शिव, क्योंकि तीन नेत्र किसके थे? शिव के, तो वहां पे आंसर होगा बहुव्रीहि। लेकिन अगर ऐसे करके आ गया आपका तीन नेत्रों का समूह, ठीक है, त्रिनेत्र यानी तीन नेत्रों का समूह, तो वहां पे कौन सा होगा? द्विगु समास, ठीक है। तो ये कुछ डाउटफुल समास हैं जो कि जैसे दशानन, तो दशानन में बहुव्रीहि समास भी होगा और द्विगु भी होगा, क्योंकि दस आननों का समूह तो हो गया द्विगु, और दस आनन है जिसके, तो यानी कि रावण, अर्थात तो बहुव्रीहि, ठीक है। जैसे पीतांबर, तो पीतांबर भी डाउटफुल है, पीतांबर में एक तो कर्मधारय समास होगा और दूसरा कौन सा होगा? बहुव्रीहि। बहुव्रीहि ज्यादातर इनमें कॉमन होता है, ठीक है। तो अगर इन दोनों की लड़ाई हो, बहुव्रीहि, कर्मधारय और द्विगु, इन तीनों में से आपस में से लड़ाई हो रही हो, तो वहां पे जीतेगा कौन? बहुव्रीहि जीतेगा। तो वहां पे आंसर आपको अगर तीनों ऑप्शन हो और आपको एक चुनना है तो आप उसमें बहुव्रीहि चुने, ठीक है। ये मेरा आपसे सजेशन है, क्योंकि पेपर में ऐसा माना गया है, लिया है आंसर, बोर्ड ने ऐसा आंसर दिया है। कुछ पेपरों में ऐसे ऑप्शन आए थे तो उसमें बहुव्रीहि को सही आंसर माना है, ठीक है। जैसे महावीर, तो महावीर में भी दो समास हैं, एक तो कर्मधारय महान है जो वीर, और एक कौन सा हो गया? बहुव्रीहि, क्योंकि महावीर किसका पर्यायवाची है? मैंने बताया था हनुमान का, ठीक है। तो हनुमान के लिए महान है जो वीर, महान जिसके वीर, तो कौन हो जाएगा? हनुमान। तो इस प्रकार से दोनों ही समास होते हैं इन सब में, ये डाउटफुल वाले हैं। तो आप इनके विग्रह करके मुझे दोनों के नाम लिख के दें कि इसमें सर ये विग्रह करने पर ये समास होगा और ये विग्रह करने पर ये समास होगा, जैसे कि मैंने आपको त्रिनेत्र का ऑप्शन करके दिखाया है। तो देखते हैं कितने बच्चे इनके भी आंसर मुझे सही दे पाते हैं। ये नौ के नौ समासों के भी आंसर आप दे, ये नोट आप जरूर पढ़ लें। जब किसी समासिक पद के दो समास हों तब किसी एक विकल्प को चुनना हो, यानी दो समास उसके अंदर हो, जैसे कि ये दिया है, जैसे चतुर्मुख दे दिया, पंचानन दे दिया, कोई भी दे दिया इनमें से, तो आपको एक चुनना है, तब वहां बहुव्रीहि ज्यादा मान्य होगा, वहां पे बहुव्रीहि को आप ज्यादा मान्यता दोगे, दो में से एक चुनना होगा। तो अगर दोनों ऑप्शन हो तो दोनों वाला लगाएं, क्योंकि दोनों ही अपने आप में सही हैं, ठीक है। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे हाईफाई न्यूज़ गवर्नमेंट जॉब को एक दूसरा चैनल है उसे भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, और हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें हाईफाई स्टडी पॉइंट को, ताकि आपको ऐसी सारी वीडियो सबसे पहले पहुंच जाएं। और वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करें। जय हिंद।